बिस्विल्ही रबानी रहीम असलाम लेकोम आज आपके साथ अचारी अलू को रेसिपी शेयर कर रही हूँ जिसे आप नाश्टे के लावा लंच और डिनर में भी बना सकते हैं एक कोई कोर इसी रेसिपी है बहुत माज़गी बनती है और बहुत आसान भी है इसको बनाना तो रेसिपी मकमल देखिएगा अच्छे लगे लाइक ज़रू कर दीजगा तो चलें मददार से अचारी अलू बनाना शुरू करते हैं पैन में यहां पर तेल शामिल करने के बाद हमने करीपते शामिल करने हैं यह मैंने ड्राइड किया है आप फ्रेश भी ले सकते हैं क्वाटर टीस्पॉन मेथी दाना शामिल करके चंद साइकिंड्स के लिए इसको कुक करेंगे उसके बाद हमने इसमें एक दिर्मियानी प्यास को चॉप करके शामिल करना है प्यास को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे यहाँ पर अब इसमें हाफ टेस्पोंस साबो जड़ा शामिल करेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे प्यास को हमने तब तक पकाना है जब तक इसके किनारे हलके से सुनहरे होने ना शुरू हो जाए यहाँ पर देखिए प्यास थोड़ी से सुनहरी होना शुरू हो चुकिया तो बस अब हम हमने इसमें टिवार्टर शामिल करने हैं में टिवार्टर दो अदद शामिल कर रहे हैं दिर्मियाने साइज के थे अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे उसके बाद हम तमाम मसाले भी साथ ही शामिल कर देंगे हजब जाए के इसमें नमक शामिल करेंगे एक टीस्पॉन करेंगे आप यहां पर सौफ का पाउडर भी शामिल कर सकते हैं एक टीसपून लेसन का पेस्ट शामिल करके अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा सा पानी मैस में डाल दूंगे ताकि यह मसाले जले नहीं इसी दोरां टीमाटर भी मजीद सौफ्ट हो जाते हैं और इस मसाल और शेप आप पर डिपेंट करती है आलो को इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे ना सर्फ मिक्स करना है बलकि इसको हमने इस मसाली के साथ भूनना है तीन चार मिनट के लिए इसको हम इस मसाली के साथ मिक्स करते रहेंगे जहां पर मैंने आलो को काफी अच्छा मिक्स करते हुए इसको भून लिया है आलो के अजिस थोड़े से ट्रांस्पेरनिट हो चुके हैं अब हमने इसमें थोड़े सी कटी हुई और थोड़े सी साबोत हरी मिर्चे शामिल करनी है हरी मिर्चो के दर्मयान से मैंन थोड़ा सा कट लगा दिया है अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे उसके बाद हमने इसमें तक्रीबन एक गिलास के बराबर पानी शामिल करना है ताकि आलो इसमें अच्छे से गल जाए अगर आप इन अचारी आलो को थोड़ सा ग्रेवी बनाना चाहती है तो आप इसमें पानी भी मज़ीद शामिल कर सकते है मगर फिलहाल इसमें एक गिलास पानी शामिल करेंगे ताकि आलो इसमें अच्छे से गल जाए कवर करके रगदेंगे जब तक कि आलो इसमें गल नहीं जाते इस तक आलो मुकामर गल चुके हैं आप ग्रेवी देख सकते हैं इसमें बिल्कुल परफेक्ट है अगर आप थोड़े सी मज़ीद इसमें ग्रेवी बढ़ाना चाहते हैं तो पानी अपने इसाफ से शामिल कर सकते हैं बस बिल्कुल लास्ट में हमने यहाँ पर हरा धनिया शामिल करना है वो शामिल करने के बाद अच्छे से इसको मिक्स करेंगे उसके बाद डिश आउट करेंगे यहाँ आप इसके फाइनल लुक देख सकते हैं माशालला देखने में बहुत खुबसूरत लग रहे हैं मगर यकीन जाने बहुत लजीज़ बन का त्यार होते हैं असान सी मज़े की रेसिपी है जिसे आप नाश्टे के इलावा लंच और डिनर के लिए भी बना सकते हैं एक वेक रेसिपी है जरूर बना कर देखिएगा इन्शाल आपको बहुत पसंद आएगी पूरी पराठे के साथ भी ये बहुत अच्छे लगते हैं तो ट्राय जरूर कीज़ेगा कॉमेंट लाइक और शेयर भी जरूर कीज़ेगा मुझे दे इन्जाज़त इन्शाल दोबारा होंगी अच्छे सी रेसिपी के साथ अल्ला हाफिज